हाय एवरीवन, स्वागत है आपका education Ashok यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो पर हम लोग Adobe Photoshop पर किस तरीके से बिना Selection Background remove करेंगे, तो वीडियो पर बने रहिए अंत तक। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक जरूर कर लीजिए। तो दोस्तों बढ़ते हैं आज के टॉपिक तरफ। दोस्तों यहाँ पर देखिए मेरे पास Photoshop C C twenty twenty version है। अगर आपके पास फोटोशॉप सी सी फिफ्टीन से ऊपर का वर्जन है तो आप बड़ी आसानी से यहाँ पर किसी भी इमेज का बैकग्राउंड बिना सिलेक्शन आप यहाँ पर रिमूव कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैं एक इमेज यहाँ पर इंसर्ट करूँगा। मेरे पास यहाँ पर ढेर सारे इमेजेस है दोस्तों। मैं सबसे पहले इस इमेज को यहाँ पर इस तरीके से फोटोशॉप पर इंसर्ट करूँगा। तो यहाँ पर देखिए ड्रैग एंड ड्रॉप करते हुए मैं यहाँ पर फोटोशॉप पर इंसर्ट कर चुका हूँ। इंसर्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर इस लेयर को, यहाँ पर देखिए लेयर पैनल पर ऑप्शन है दोस्तों, ये लेयर को सबसे पहले आपको कॉपी करना है, यानी कि डुप्लीकेट करना है। डुप्लीकेट करने के लिए आप कंट्रोल जे भी प्रेस कर सकते हो, या फिर इस लेयर के अंदर राइट क्लिक करते हुए यहाँ पर आपको डुप्लीकेट लेयर भी आप यहाँ पर कर सकते हो। और उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप करते हुए यहाँ पर आपको प्लस के आइकन पर इस तरीके से भी आप यहाँ पर डुप्लीकेट कर सकते हो। तो डुप्लीकेट करने के बाद दोस्तों फर्स्ट लेयर का, यानी कि बैकग्राउंड लेयर, यानी कि यहाँ पर इस लेयर को मैं यहाँ पर अनलॉक कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए यहाँ पर की के यहाँ पर ऑप्शन पर एक बार क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए अनलॉक हो चुका है। अब मैं यहाँ पर इसको बैकग्राउंड, इसको इस लेयर को विजिबल कर रहा हूँ, यानी कि हाइड कर रहा हूँ। हाइड करने के बाद दोस्तों टॉप लेयर पर जाता हूँ। टॉप लेयर पर जाने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, इस इमेज को सबसे पहले तो आपको background remove करने के लिए आपको प्रॉपर्टीज़ पैनल पर जाना है दोस्तों। यहाँ पर देखिए प्रॉपर्टीज़ पैनल है। अगर आपके पास ये ऑप्शन यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है तो आपको सिंपली यहाँ पर विंडोज़ पर जाना है। विंडोज़ पर जाने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ पैनल का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है, प्रॉपर्टीज़ पैनल के अंदर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर ढेर सारे ऑप्शन मिलेगा दोस्तों, यहाँ पर देखिए। और उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पर क्विक एक्शन के अंदर क्लिक करना है। ध्यान से देखिए दोस्तों, क्विक एक्शन के अंदर क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको एक रिमूव बैकग्राउंड का ऑप्शन मिलेगा, एक यहाँ पर आपको सेलेक्ट सब्जेक्ट का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आप आप यहाँ पर दो ऑप्शन पर क्लिक करते हुए भी background remove कर सकते हो। मैं फिलहाल के लिए तो यहाँ पर रिमूव बैकग्राउंड के अंदर क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए रिमूव बैकग्राउंड के अंदर क्लिक करने के बाद ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा। प्रोसेसिंग लेने के बाद दोस्तों ये तुरंत यहाँ पर देखिए इस तरीके से background remove करके दे देगा। यहाँ पर देखिए मास्क बटन के थ्रू यहाँ पर आपको background remove करके दे रहा है। सिंपली इसको आप एडिट वगैरह करना चाहते हो तो भी ब्रश टूल के मदद से दोस्तों यहाँ पर देखिए ब्रश टूल से वापस आप जो जो पार्ट वापस ले आ ले, ले आना चाहते हो तो वहाँ से आप बड़ी आसानी से ले आ सकते हो। उसके लिए आपको यहाँ पर बैकग्राउंड पर यहाँ पर देखिए बैकग्राउंड कलर पर व्हाइट और यहाँ पर ब्लैक होना चाहिए। इस तरीके से रिवर्स करते हुए आपको व्हाइट करना है। अब ब्रश का साइज आपको थोड़ा सा स्केल बड़ा करना है। अब आपको सिंपली जहाँ जहाँ पर रिमूव नहीं हुआ है वापस ले आना चाहते हो तो इस तरीके से आप यहाँ पर वापस भी ले आ सकते हो। एक्स बटन प्रेस करते हुए आपको यहाँ पर एक्स बटन प्रेस करते हुए आप इसको इस तरीके से थोड़ा सा रिमूव भी कर सकते हो। तो यहाँ पर दिक्कत वाले बात कोई भी नहीं है दोस्तों, आप बड़ी आसानी से किसी भी बैकग्राउंड का फोटोशॉप पर क्विकली रिमूव कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको जो भी बैकग्राउंड वगैरह सेट करना चाहते हो तो आप सेट कर सकते हो। फिलहाल के लिए तो मैं यहाँ पर एक कलर फिल करूँगा, ग्रेडियंट कलर। आप जो भी आपके पास जो भी बैकग्राउंड वगैरह है तो आप यहाँ पर फिल कर सकते हो। मैं फिलहाल के लिए इस तरीके का एक ब्लू बैकग्राउंड यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली इस तरीके से इसको ड्रैग करते हुए इस लेयर को नीचे रखता हूँ। नीचे रखने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए बड़ी आसानी से क्विक प्रोसेस पर background remove हो चुका है। तो आप भी इसी तरीके से Adobe Photoshop के अंदर background remove कर सकते हो। तो दोस्तों आप लोगों का आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो पर किसी नए टॉपिक के ऊपर, तब तक के लिए नमस्कार।